हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है आशा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं the ROCK GAMING. दोस्तों आज की जो वीडियो है वो आप थंबनेल देख के तो समझ ही गए होंगे। आज की वीडियो हम पबजी के ऊपर बनाने वाले हैं, जो बहुत लोगों के पास इस समय नहीं है और बहुत लोगों का मैसेज आ रहा था कि अरशद भाई हमें वीडियो चाहिए जिससे हम देख के समझ पाए कि किस तरह डाउनलोड करना है। तो दोस्तों पबजी में आपको के आर वर्जन और ग्लोबल वर्जन दोनों ही मिलेगा, प्ले स्टोर वर्जन। तो हम इसे इंस्टॉलेशन और डाउनलोड प्रोसेस जान लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक ओपन कर लीजिएगा। आपको दो लिंक मिलेगा, एक होगा PUBG MOBILE का ग्लोबल वर्जन और एक होगा PUBG KR version, और एक जो लिंक होगा वो वीपीएन का होगा। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने मेंशन कर दिया है, तो आप देख लीजिए। तो आप लिंक ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलेगा आपका। और दोस्तों जो मैं इसमें वीपीएन देने वाला हूँ, तो जो लोगों का बहुत हाई पिंग आता है पबजी में तो वो वीपीएन यूज़ कर सकते हैं। वो वीपीएन यूज़ करने से उस तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा, आप बहुत स्मूथली खेल पाएंगे, आपका गेम प्ले काफ़ी स्मूथ हो जाएगा। तो दोस्तों इन, इस तरह का इंटरफेस खुलेगा, आपको नीचे चले आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे दोस्तों एक ऑप्शन आपको मिलेगा कंटिन्यू का, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उससे पहले एक ये I am not a robot पे क्लिक कर देना है दोस्तों। और I am not a robot पे क्लिक करने के बाद नीचे चले आना है और यहाँ कंटिन्यू नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है दोस्तों। उसके बाद आपको फिर से स्क्रॉल डाउन करना है और चले जाना है आपको नीचे, नीचे के साइड। और देखिए दोस्तों एकदम नीचे आने के बाद यहाँ पे आपका कुछ सेकंड इस तरह से चलेगा, तो आपको वेट कर लेना है दोस्तों। कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है तो ये क्रोम में लिंक आप ओपन करिए और डेस्कटॉप साइट पे क्लिक कर लीजिए दोस्तों। ये डेस्कटॉप साइट आपका जब ओपन होगा तो आपका जो वो डाउनलोड सिस्टम है बहुत ही स्मूथली चलेगा। ये I am not a robot पे हमने क्लिक कर दिया दोस्तों। अब नीचे कंटिन्यू नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और उसके बाद आप नीचे चले आइए और नीचे चले आइए दोस्तों। यहाँ पे हमारा सेकंड चल रहा है तो हम थोड़ा वेट कर लेंगे।
और दोस्तों ये जो APK है ये आपको प्ले स्टोर का मिलेगा ग्लोबल वर्जन, और एक है KR version, Korean version. तो आप जो भी खेलते हैं आप वो डाउनलोड कर लीजिए। तो दोस्तों ज़ीरो होने पे होने के बाद आपको नीचे गेट लिंक पे क्लिक करना है दोस्तों। गेट लिंक पे क्लिक करने के बाद आपको गूगल क्रोम से ही डाउनलोड करना है, तो आप क्रोम पे क्लिक कर दीजिए दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे ड्राइव ओपन हो चुकी है। अब यहाँ पे डाउनलोड का एरो आपको दिख रहा होगा दोस्तों, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और वापस से क्रोम पे क्लिक कीजिए। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे APK जो है हमारा 614 MB का है। तो आप ये डाउनलोड एनीवे पे क्लिक कर दीजिए और ये आपका डाउनलोड होना दोस्तों स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों मैंने डाउनलोड कर रखा है तो मुझे डाउनलोड नहीं करना है। तो दोस्तों चलिए आगे का प्रोसेस हम जान लेते हैं। दोस्तों जब ये APK आपका डाउनलोड हो जाए तो इसी तरह आपको एक VPN का भी लिंक होगा, वो VPN आपको डाउनलोड कर लेना है दोस्तों। कुछ इस तरह का उसका इंटरफेस है। तो दोस्तों इसका यूज़ हम बाद में बताएंगे, पहले हम चलिए PUBG install कर लेते हैं। तो दोस्तों आप किसी भी मतलब फाइल मैनेजर में जाइए, जहाँ पे भी आपने डाउनलोड किया है डाउनलोड में चले जाइए। वहाँ पे ये देखिए PUBG mobile APK, इसको आप ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम इसको इंस्टॉल करना देखेंगे, इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद मैं आगे का भी प्रोसेस बताऊंगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी दोस्तों। और ये हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। तो देखिए दोस्तों ये इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा हम वेट कर लेंगे यहाँ पे। तो दोस्तों VPN से आपको पूरा गेम VPN से नहीं खेलना है। जिनका अगर नॉर्मली चल रहा है विदाउट VPN तो विदाउट VPN ही यूज़ करें। लेकिन जो जियो को ये नेटवर्क हैं और कुछ और भी नेटवर्क्स हैं दोस्तों जिसमें लॉगिन करने में एरर आ जाता है, हमारा फेसबुक अकाउंट से जो हमारा PUBG का आईडी लॉगिन होगा तो उसमें एरर आता है, उसके लिए सिर्फ हम VPN use करेंगे दोस्तों। और ख़ुद मेरा भी यही प्रॉब्लम आता है, जब भी मैं PUBG login करता हूँ तो वहाँ पे मुझे VPN use करना होता है फ़र्स्ट टाइम। बाकी मैं विदाउट VPN ही गेम प्ले करता हूँ, खेलता हूँ गेम। तो दोस्तों ये देखिए हमारा PUBG जो है वो इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल होने के बाद दोस्तों आपको ये पावर VPN open कर लेना है, स्किप आईडी पे क्लिक कर देना है दोस्तों। और दोस्तों अगर आप आपका नेट बेहतर चलता हो तो आप विदाउट VPN भी कर ले कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ बता देता हूँ दोस्तों। ये मैंने VPN मतलब PUBG open कर लिया है।
और यहाँ पे कुछ परमिशन मांगेगा तो आपको ओके और अलाउ पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों मेरे, मैंने जो मेरा फ़ाइल था पबजी का मैप वगैरह, उसका मैंने बैकअप रखा है, तो उसको मैंने ऑलरेडी पेस्ट कर लिया है। तो दोस्तों मुझे कुछ भी डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन जब भी आप पबजी फर्स्ट टाइम ओपन करेंगे तो वहाँ पे आपको फ़ाइल वगैरह डाउनलोड करना होगा। तो जैसे कि देखिए दोस्तों, मेरा एक सैंतीस एम बी का अपडेट भी आया है जो मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। और दोस्तों बाकी मुझे कोई भी फ़ाइल डाउनलोड यहाँ नहीं करना पड़ेगा क्योंकि मेरा बैकअप फ़ाइल मैंने ऑलरेडी रखा है एंड्रॉयड के डाटा फोल्डर में। तो दोस्तों आपको यहाँ पे ग्यारह इलेवन फाइल्स होगी जो डाउनलोड करना होगा। जो पबजी का फ़ाइल है वो आपको इलेवन डाउनलोड करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपना फेसबुक अकाउंट से लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद दोस्तों आप अपना मैप वगैरह डाउनलोड करेंगे। तो ये है दोस्तों प्रोसेस। और दोस्तों कोई भी अगर प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारी फ़ाइल डाउनलोड हो रही है, हम थोड़ा वेट कर लेंगे। और दोस्तों जो नए हैं और पहली बार हमारे चैनल पे विज़िट किए हैं दोस्तों, तो उनसे गुजारिश करूंगा कि लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर वीडियो पसंद आया हो तो। और दोस्तों कुछ भी ना समझ में आया तो प्लीज़ हमें कमेंट में बताएं। और दोस्तों बहुत ही जल्द मैं आपको पोटैटो ग्राफिक्स देने वाला हूँ पबजी के, के लिए, जो जिनका भी दो जी बी, तीन जी बी या चार जी बी रैम में लैग हो रहा है पबजी मोबाइल, तो उन्हें मैं पोटैटो ग्राफिक्स प्रोवाइड कर दूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो जिनको भी अगर पोटैटो ग्राफिक्स चाहिए लैग फ्री और ऑटो हेडशॉट एमबोट वगैरह जो भी आपको चाहिए वो हमें कमेंट में बता दें, उसकी भी कॉन्फ़िग की फ़ाइल हम प्रोवाइड कर देंगे आपको। तो ये देखिए दोस्तों हमारा thirty seven point five M B का फ़ाइल डाउनलोड हो रहा है। और लेकिन दोस्तों आपको सारे फाइल्स यहाँ डाउनलोड करने होंगे, टोटल इलेवन फाइल्स होंगे, जिसमें सबसे बड़ा फाइल होगा चार सौ एम बी का, वो ग्यारहवां फाइल होगा। बाकी टेन फाइल्स तो छोटे-छोटे होंगे दोस्तों, वो जल्द ही हो जाएंगे डाउनलोड आपके। तो ये देखिए दोस्तों हमारा डाउनलोड हो चुका है।
तो दोस्तों लगता है मैंने फ़ाइल इंस्टॉल सही से नहीं किया, इसलिए मेरा 11 फाइल जैसा कि मैंने बताया मेरा भी डाउनलोड हो रहा है। तो दोस्तों मेरे, मुझे ये डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे पास बैकअप फ़ाइल पड़ा हुआ है, तो मैं वो इंस्टॉल कर लेता हूँ अपना। तो दोस्तों अगर आपको भी रीसेट वगैरह ज़्यादा करना होता है फ़ोन तो आप भी कंप्रेस करके अपना बैकअप तैयार रखिए, जिससे आपको बार-बार आपके फाइल्स जो हैं डाउनलोड आपको नहीं करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा तो मैं अपना वीडियो थोड़ा स्किप कर देता हूँ। तो दोस्तों हमारा जो बैकअप फाइल है वो मेरा इंस्टॉल हो चुका है। अब हम चले जाएंगे पावर वीपीएन को, क्योंकि अब हमें अपने फेसबुक अकाउंट से लॉगिन करना है। तो दोस्तों मैं वो भी दिखा देता हूँ कि क्या एरर आता है विदाउट वीपीएन अगर आप लॉगिन करते हैं तो। तो दोस्तों आप ये वीपीएन के मदद से आप अपना आईडी है जो वो लॉगिन कर पाएंगे, कोई भी एरर नहीं आएगा। और ये बस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि एरर क्या आता है जब भी हम अपनी आईडी लॉगिन करते हैं। तो सिर्फ आपको लॉगिन करने के लिए वीपीएन का यूज़ करना होगा, बाकी विदाउट उसके हम गेम प्ले कर पाएंगे विदाउट वीपीएन। तो देखिए दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, network error login fail, please check your network setting. अब देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे अपना पावर वीपीएन यूज़ कर लेता हूँ लॉगिन करने के लिए, तो हमें ये प्रॉब्लम शो नहीं होगा। और दोस्तों आप ये, ये जो रीज़न है ये हांगकांग का ही सर्वर सेलेक्ट करें। इसमें अगर आपका पिंग हाई होता है तो वो प्रॉब्लम आपको नहीं होगा और आप स्मूथली गेम प्ले खेल पाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों अब हम लॉगिन करते हैं पावर वीपीएन से। तो ये देखिए दोस्तों हमारा जो आईडी है वो सक्सेसफुल लॉगिन हो चुका है। तो बस आपको दोस्तों आपकी आईडी लॉगिन करने के लिए पावर वीपीएन यूज़ करना है और विदाउट वीपीएन आप खेल पाएंगे। और अगर आपके नेटवर्क से आपको हाई पिंग शो होता है या आपको गेम प्ले में दिक्कत आ रही है खेलने में तो आप वीपीएन यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों मुझे कुछ भी डाउनलोड नहीं करना पड़ा क्योंकि मेरा बैकअप फ़ाइल था मेरे पास, वो मैंने इंस्टॉल कर दिया था। तो मेरा मैप वगैरह सब डाउनलोड है, लेकिन आपको डाउनलोड करना होगा फर्स्ट टाइम। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching my video.